हाँ डियर सब्सक्राइबर, जैसा कि आपने साइबोटेक एजुकेशन ग्रुप यूट्यूब के इस चैनल को आप लोगों ने बहुत पसंद किया, पिछले वीडियोस को आप लोगों ने बहुत लाइक किया, आप लोगों ने देखा भी वीडियो, सब्सक्राइब भी किया। तो अब जो है आज का टॉपिक है actually number system. Number system लोगों की ऐसी अवधारणा बनी हुई है कि number system जो है वो चार भाग में बांटा हुआ है, एक डेसिमल, दूसरा बाइनरी, तीसरा ऑक्टल और चौथा हेक्साडेसिमल। ठीक है, ऐसी अवधारणा अपने मन में पालना ये number system के साथ एक्चुअली नाइंसाफी है। हम लोग कैट मैट के एग्जामिनेशन में ऐसे हम लोगों के सामने बहुत सारा क्वेश्चन आएगा जो कि ना तो डेसिमल से होगा, ना तो बाइनरी से होगा, ना तो ऑक्टल से होगा, ना तो हेक्साडेसिमल से होगा। तो number system जो चैप्टर है इसका सात आठ दस सीरीज में मैं वीडियो अपलोड करने जा रहा हूं और ये मेरा विनम्र निवेदन है व्यूअर्स से कि पिछले वीडियोस को देखते हुए इन वीडियोस तक पहुंचे ताकि लोगों को ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट हो सके। अब चलिए पहले इन चार नंबर सिस्टम्स को हम लोग समझते हैं। देखिए, हर एक number system का जितना भी number system है, इन चारों के अलावा भी मैं बताना चाह रहा हूं, इन चारों के अलावा भी जो number system है उसका अपना बेस होता है जिसको रेडिक्स भी कहा जाता है। बेस को ही हम लोग रेडिक्स भी बोलते हैं और वो बेस ही इस बात को डिसाइड करता है कि वो number system कौन कौन से डिजिट्स को सपोर्ट करेगा। जहां डिजिट डिजिट सपोर्टेड का फॉर्मूला होता है जीरो टू बेस, या आप उसको रेडिक्स कह लें, माइनस वन।
ठीक है, ये फॉर्मूला है। हम लोग आए दिन जो है जो डेसिमल नंबर यूज करते हैं जिसका बेस दस होता है, इसका digit supported actually zero to ten minus one होता है। इसका मतलब हो गया कि ये zero to nine digit support करेगा। हम लोग डेसिमल नंबर को कहां इस्तेमाल करते हैं? अपने डेली लाइफ में। कोई सामान खरीदने जाते हैं, वहां पूछते हैं कि हाँ भाई ये फलाना मोबाइल आपने कैसे दिया, तो तेरह हजार रुपए। वहां तेरह हजार क्या है? एक डेसिमल नंबर है। इनिशियली जब कंप्यूटर बना था तो उस वक्त कंप्यूटर को जब डिजिटल कंप्यूटर कहा गया तो वाकई उस वक्त ये दस अलग अलग तरह का डिजिट्स इस्तेमाल होता था, लेकिन यहां पर एक टेक्निकल फॉल्ट था साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से कि दस अलग अलग वोल्टेज लेवल मेंटेन करना पड़ता था, जिसकी वजह से इजाद किया गया binary number को, जिसका बेस दो होता है, और चूंकि डिजिट सपोर्टेड का formula zero to base minus one होता है, इसीलिए binary number आपका जीरो से लेके वन तक ही डिजिट सपोर्ट करता है। ये मैंने डेसिमल को क्लासिफाई कर दिया, ये मैंने बाइनरी को क्लासिफाई कर दिया। आजकल का जो कंप्यूटर है, आजकल का कंप्यूटर जो number system यूज करता है वो बाइनरी यूज करता है, चाहे जीरो यूज करे या वन यूज करे। जीरो एंड वन को कलेक्टिवली कहा जाता है बिट, जहां बिट को बाइनरी डिजिट के नाम से भी जाना जाता है। जो है ये बाइनरी डिजिट हो गया। आपके सामने अगला number system है octal number system, जिसका बेस आठ होता है। जैसा कि हमने पहले भी फार्मूला में बताया, ये zero to base minus one मतलब जीरो टू सेवन डिजिट ही सपोर्ट करेगा। ठीक है। चौथा number system hexadecimal number system है, जिसका बेस सोलह है, तो निश्चित रूप से ये सोलह से जीरो से सोलह माइनस एक मतलब जीरो से पंद्रह तक के डिजिट को सपोर्ट करेगा। लेकिन यहां पे ये क्वेश्चन उठता है कि आखिर चलिए जीरो टू नाइन तो हम लोग मान लेते हैं जीरो टू नाइन जो है वो एक डिजिट है, लेकिन जैसे ही हम लोग दस लिखते हैं तो दस को, ग्यारह को, बारह को, तेरह को, चौदह को और पंद्रह को ये हम लोग एक डिजिट मानने के लिए तैयार नहीं है। सपोज हम मान लेंगे, आप मान लेंगे, लेकिन सभी लोग ऐसा नहीं कर सकते। वो दस को वन जीरो पढ़ सकते हैं, दो डिजिटेड नंबर, ग्यारह को दो डिजिट का नंबर वन वन पढ़ सकते हैं, इसीलिए हेक्साडेसिमल नंबर में दस को कैपिटल ए से डिनोट किया जाता है, ग्यारह को कैपिटल बी से, बारह को कैपिटल सी से, तेरह को कैपिटल डी से, चौदह को कैपिटल ई से और पंद्रह को कैपिटल एफ से। लेकिन मैं बार बार ये बात दोहराना चाह रहा हूं, चाहे किताब में लाख लिखा हो कि number system दो भाग में बटा हुआ है, डेसिमल चार भाग में, sorry, decimal, binary, octal, hexadecimal. ऐसा नहीं है। आप नंबर के बेस को चेंज करके आप एक नए तरह के number system को सामने ला सकते हैं। अब रियलिटी क्या है? रियलिटी ये है कि एक्चुअली जो number system है उसको दो भाग में बांटा गया है। number system को दो भाग में बांटा गया है। एक number system जो आपका है वो है positional number system. Positional number system में बेस या रेडिक्स का कॉन्सेप्ट होगा, जबकि नॉन पोजिशनल number system में बेस या रेडिक्स का कहीं भी कोई जिक्र नहीं आएगा। यहां होगा, यहां बेस या रेडिक्स का कोई कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। इस पोजिशनल number system में अगर किताब की बात की जाए तो आपका क्लासिफिकेशन हो जाता है डेसिमल, बाइनरी, ऑक्टल और हेक्साडेसिमल, जिसके बारे में मैंने अभी भी चर्चा की है। नॉन पोजिशनल number system में आपका आपके पास अल्फाबेट्स है, अल्फाबेट्स भी नंबर होता है, रोमन भी नंबर होता है। इस तरह का जो number system है ये नॉन पोजिशनल number system है, है ना। लेकिन ये जो चार number system आपके पास पोजिशनल में है, मैं यही बताना चाह रहा हूं। अब जैसे आप डेसिमल नंबर लिखते हैं, सपोज उन्यासी बेस टेन, चलिए एक डेसिमल नंबर है। आप बाइनरी में लिखते हैं वन जीरो वन वन, ये बेस टू, ये binary number है, नीचे बेस भी लिखा हुआ है। आप ऑक्टल में लिखते हैं सेवेंटी सिक्स बेस आठ, ये हेक्साडेसिमल octal number है। आप यहां लिखते हैं A B nine base sixteen, ये हेक्साडेसिमल नंबर है। चलिए मैं मान लेता हूं किताब की बात। तो आप एक बात बताइए कि अगर मैंने लिख दिया चौवन बेस सिक्स, मैं आपको एडिशन निकालने के लिए बोल रहा हूं कि ये बेस सिक्स है, इसका बेस सिक्स में एडिशन, एडिशन क्या आएगा।
अब बताइए यहां बेस सिक्स है, ये कौन सा number system है? डेसिमल है कि बाइनरी है कि ऑक्टल है कि हेक्साडेसिमल है? और ऐसे क्वेश्चंस को पूछा जाता है डिफरेंट मैट के एग्जामिनेशंस में, कैट के एग्जामिनेशंस में। अगर आपसे कहा गया अठासी बेस नाइन प्लस अठहत्तर बेस नाइन, बताइए इसका कौन सा बेस नाइन में आंसर आएगा, बताइए ये कौन सा number system है। तो मैं इसीलिए ये बात बतलाना चाह रहा हूं कि प्राइमरीली पोजिशनल नंबर को चार भाग में बांटा गया है, डेसिमल, बाइनरी, ऑक्टल और हेक्साडेसिमल। लेकिन इसके अलावा आप जब चाहें, मैं वो टेक्निक आगे के एग्जाम्पल्स में दूंगा, उसका टेक्निक बताऊंगा कि इन सारे नंबर्स का क्या करना है, ठीक है। अब है बात कि चलिए अगर इसी चार्ट पे हम लोग देखें, इन चार नंबर सिस्टम्स को भी अगर हम लोग कैप्चर करना चाहें तो आपके पास मैं D for decimal, B for binary, O for octal, H for hexadecimal, ये ऐसे मैंने डिवाइड कर दिया, ठीक है। यहां D for decimal, B for binary, O for octal and H for hexadecimal, उसको कर दिया। देखिए डेसिमल से डेसिमल का कन्वर्शन पॉसिबल नहीं है, बाइनरी से बाइनरी का कन्वर्शन पॉसिबल नहीं है, ऑक्टल से ऑक्टल का नहीं है, हेक्सा से हेक्सा का नहीं है। क्यों कन्वर्ट करेगा भाई, जब डेसिमल नंबर में दिया हुआ है और कहा जा रहा है कि डेसिमल में कन्वर्ट कीजिए तो वही आंसर होगा। जब binary number में दिया हुआ है कोई क्वेश्चन और कहा जा रहा है कि बाइनरी में कन्वर्ट किया जाए तो वही आंसर होगा। तो कन्वर्शन की जरूरत क्या है, वही हाल ऑक्टल और हेक्साडेसिमल के साथ है। लेकिन हाँ, आप डेसिमल से बाइनरी, डेसिमल से ऑक्टल, डेसिमल से हेक्साडेसिमल कन्वर्ट कर सकते हैं। आप बाइनरी से डेसिमल, बाइनरी से ऑक्टल, बाइनरी से हेक्साडेसिमल कन्वर्ट कर सकते हैं, और ऑक्टल से भी उसी ढंग से और हेक्साडेसिमल से भी उसी ढंग से। मतलब कंक्लूजन ये निकलता है कि there are twelve different conversions. If your thought, अगर आपकी सोच जो है is restricted, to only four numbers. कौन कौन सा भाई? Decimal, binary, octal and hexadecimal. मैं आगे के एग्जांपल्स में ये बात बिल्कुल क्लियर कर दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं ये सारा कन्वर्शन बता दूंगा जो बेसिक चीज है, क्योंकि बेसिक से अलग हटके अगर मैं कुछ बताऊं तो उसमें भी परेशानी ही होगी आप लोगों को, ठीक है। तो इस इस वीडियो का जो मेन एम है वो number system से परिचय करवाना है। मैं आगे के वीडियोस में कैसे कन्वर्शन होता है, किस किस टाइप का क्वेश्चन आता है, आप उसको सब्जेक्टिव वे से कैसे सॉल्व करेंगे, आप उसको ऑब्जेक्टिव वे से कैसे सॉल्व करेंगे, ये सारा वीडियोस मैं एक एक करके जो है अपलोड करूंगा साइबोटेक एजुकेशन ग्रुप के अंदर। ये एक चैनल है यूट्यूब में, जिन लोगों को नहीं पता है वो साइबो वो यूट्यूब में साइबोटेक एजुकेशन ग्रुप करके ग्रुप है, उसको सर्च करें, वहां पे बहुत सारा वीडियोस पड़ा हुआ है आप लोगों के लायक। एक एक वीडियोस को देखें, उसमें कैसी जानकारी है, और अगर अच्छा नहीं लगे तो प्लीज नेगेटिव कमेंट भी करें, जहां पर भी नेगेटिव कमेंट की जरूरत हो नेगेटिव भी करें, और अच्छा लगे सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन दबाइए, है ना, बगल में बेल बटन होता है, देखिए और लोगों को बताइए ताकि इस ग्रुप का ग्रुप ज्यादा से ज्यादा प्रचार हो सके, मुझे भी हिम्मत हो सके कि हाँ भाई मैं काम कर रहा हूँ तो चलो समाज का भला हो रहा है। तो इसके बाद जो है मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा, ठीक है, धन्यवाद।